नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Varta में। हमारा आज का विषय है हिंदी का भाषिक स्वरूप। दोस्तों इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे शब्द भेद, और शब्द भेद में हम देखेंगे शब्द का अर्थ और हिंदी शब्दों के वर्गीकरण के आधार। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। दोस्तों, अगर हम शब्द की बात करें तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि शब्द जो है वो वर्णों का समूह है, और कुछ कहते हैं कि दो या दो से अधिक जब वर्ण आपस में मिलते हैं तो वो एक शब्द का निर्माण करते हैं। लेकिन ये दोनों जो धारणाएं हैं ये आप, अपने आप में क्या है, गलत हैं। देखिए, वर्णों के समूह को क्या कहा जाता है? वर्णों के समूह को कहा जाता है वर्णमाला। जबकि जब दो या दो से अधिक वर्ण आपस में मिलकर शब्द बनाते हैं तो जरूरी नहीं है कि वो एक शब्द बनेगा। मान लीजिए आप लिख रहे हैं म ल क, तो अगर वो मलक इकट्ठे करेंगे तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलता है। लेकिन अगर हम उन तीनों वर्णों को क्या करें, सही तरीके से, व्यवस्थित तरीके से रखें, क म ल, मतलब जो ये तीसरे वाला है, देखिए कि वर्णों का ऐसा व्यवस्थित समूह जो निश्चित अर्थ प्रदान करे, वही क्या है, वही शब्द है। मान लीजिए हमारे पास शब्दों का समूह तो है, सॉरी वर्णों का समूह तो है, लेकिन उसमें अगर व्यवस्थिता ना हो, वो अगर सिस्टमेटिकली ना हो, तो शब्द नहीं बन सकता। तो इसलिए क्या कहा जाता है कि शब्द जो है वर्णों के मेल से तो बनता है, लेकिन वो क्या एक निश्चित अर्थ भी प्रदान करें वो शब्द। ठीक है, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो शब्द है वो क्या होता है कि वर्णों का ऐसा व्यवस्थित समूह जो एक निश्चित अर्थ भी प्रदान करे। क्लियर है? तो ये तो हो गया दोस्तों कि शब्द का अर्थ क्या है। आइए अब हम देख लेते हैं कि शब्दों को हम कितने आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम शब्दों के वर्गीकरण की बात करें कि कितने, या फिर यूं कहें कि शब्दों के भेद कितने हैं, तो इसके जो भेद हैं वो चार आधारों पर होते हैं। जैसे हम स्वरों और व्यंजनों के अलग-अलग हमने आधार पढ़े वर्गीकरण के, ठीक वैसे ही जो शब्द हैं, अब देखिए हमने पहले वर्ण पढ़े, अब हम वर्णों से क्या जा रहे हैं, शब्द की ओर जा रहे हैं। जैसे हम विकास क्रम की बात कर रहे थे वैसे ही जैसे पहले ध्वनि आया, ध्वनि से वर्ण, वर्ण से अक्षर, अक्षर से अब शब्द की ओर हम बढ़ गए हैं। तो अब शब्दों का वर्गीकरण देखिए चार आधार कौन-कौन से हैं। सबसे पहले है उत्पत्ति के आधार पर, और इसी को क्या कहा जाता है, देखिए कई बार एग्जाम में पूछा जाता है उत्पत्ति के आधार पर या फिर स्रोत के आधार पर या फिर विकास या फिर इतिहास के आधार पर। तो ये जो, ये जो चारों चीजें हैं, ये चारों चीजें क्या हैं, एक ही हैं। ठीक है, दूसरा जो हम इसका वर्गीकरण करेंगे वो करेंगे रचना या बनावट के आधार पर कि शब्द कैसे बनते हैं, उनकी रचना मतलब उनकी कैसे संरचना होती है, कैसे बनता है वो, उसकी बनावट कैसी है।
फिर जो तीसरा आता है वो है रूप या प्रयोग के आधार पर, ठीक है। और जो चौथा हम वर्गीकरण करेंगे वो करेंगे अर्थ के आधार पर। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं उत्पत्ति, स्रोत, विकास या इतिहास के आधार पर शब्दों के भेद। तो दोस्तों अगर हम उत्पत्ति, स्रोत, इतिहास या विकास के आधार पर शब्दों के भेदों को देखें तो इसके अंतर्गत शब्द को हम चार तरीकों में बांटते हैं, ठीक है। जो सबसे पहला है देखिए वो है तत्सम शब्द। देखिए तत्सम शब्द क्या होते हैं? ऐसे शब्द जो संस्कृत के शब्द हों लेकिन वो हिंदी में अब क्या है, ठीक वैसे ही इस्तेमाल किए जाते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तत्सम शब्द। तत्सम जो शब्द है दोस्तों ये दो शब्दों से मिलकर बना है, तत् जमा सम। तत् का मतलब होता है उसके और सम का मतलब होता है समान, मतलब कि संस्कृत के समान। तो हमने पहली अपनी क्लास में पढ़ा था कि जो समस्त भाषाएं वो किससे निकली हैं? संस्कृत से निकली हैं। और हिंदी भाषा भी की जननी भी किसे कहा जाता है? संस्कृत को ही कहा जाता है। तो स्वाभाविक है कि जो शब्द संस्कृत के हैं उनका हमारी हिंदी में आना स्वाभाविक है, ठीक है ना। तो इसीलिए मतलब कुछ एक शब्द ऐसे हैं जो संस्कृत से हिंदी में वैसे के वैसे प्रयोग में लाए जाते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें तत्सम शब्द कहा जाता है। तो देखिए इसमें लिखा है कि संस्कृत के शब्द जो हिंदी में आकर हिंदी के हो गए हैं, मतलब कहने का अभिप्राय वही है, ठीक है। जैसे देखिए इसमें कौन सा आ गया? सूर्य, अग्नि। तो आज भी हम देखिए सूर्य नमस्कार बोलते हैं ना, सूरज नमस्कार तो नहीं बोलते, ठीक है ना। तो ये सूर्य जो है वो क्या है? वो संस्कृत का शब्द है और हिंदी ने इसको क्या कर लिया है? आत्मसात कर लिया है, ग्रहण कर लिया है। देखिए ये शब्दों को आत्मसात या ग्रहण करने की जो क्षमता है ये हिंदी में है और ये हिंदी भाषा की क्या है, एक विशेषता मानी जाती है कि इसमें अन्य भाषाओं के शब्दों को भी ग्रहण करने की क्या है, क्षमता है और ये इसकी एक विशेषता है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया तत्सम शब्द क्या होते हैं। अब हम देखते हैं दूसरा इसका जो रूप है वो है तद्भव शब्द। देखिए तद्भव का मतलब क्या होता है? तद तद्भव शब्द भी दो शब्दों से मिलकर बना है। तद का मतलब यहीं पर होगा वैसे ही संस्कृत से, और भव का मतलब होता है होना, मतलब एक तरीके से उससे होना, क्या होना, उससे विकास होना। मान लीजिए संस्कृत का कोई शब्द है, उससे उसका जो रूप है वो समय के अनुसार क्या हो गया, परिवर्तित होता गया। देखिए वो पहले क्या आया, संस्कृत से आया, फिर वो पाली में चला गया, फिर प्राकृत में उसके लिए कुछ अलग बना, अपभ्रंश में उसको अलग बना, अवहट्ट में अलग बना, और पुरानी हिंदी और आधुनिक हिंदी के लिए उसको अलग अलग शब्द दिए। तो ऐसे ही शब्दों का जो विकास होता जा रहा है इसी को क्या कहते हैं, तद्भव शब्द। तो देखिए संस्कृत से विकसित हुए जो शब्द हैं और हिंदी में आगे हैं उन्हें क्या कहा जाता है, तद्भव शब्द कहा जाता है। तो तद्भव में देखिए सबसे पहले है जैसे लिखा हुआ यहाँ पर सूरज, तो ऊपर हमने सूर्य पढ़ा, सूर्य से ये विकसित होते होते हिंदी में, आज की हिंदी में क्या बन गया ये सूरज, जैसे चंद्रमा से चांद, ठीक है। तो इन्हीं शब्दों को क्या कहा जाता है, तद्भव शब्द कहा जाता है। दूसरा देखिए आग, तो आग के लिए क्या था, अग्नि था ना, तो अग्नि का क्या हो गया, विकसित रूप आग, तो इसको कहते हैं तद्भव शब्द।
क्लियर है दोस्तों? अब जो तीसरा है देखिए वो है देशज शब्द, या इनको कहते हैं देशी भाषा के शब्द, या मतलब ऐसे शब्द जो हमारे देश में ही बने हैं या जिनका विकास अपनी क्षेत्रीय, जो हमारी हिंदी के हमने कितनी अठारह बोलियां पढ़ी ना, उनसे विकसित होकर जो शब्द निकले हैं उन्हें क्या कहा जाता है, देशज शब्द कहा जाता है। ठीक है, जो हमारी क्षेत्रीय बोलियों से या क्षेत्रीय भाषाओं से क्या है पनपे हों, उन्हें कहते हैं देशज शब्द। तो इसमें देखिए जैसे पगड़ी है, लोटा है, गड़बड़ है, तो कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ये किस भाषा का शब्द है या कहाँ से लिया गया शब्द है। ठीक है, तो ये भी हमें याद होनी चाहिए छोटे मोटे। और आपको ये जो देशज, विदेशज, तद्भव, तत्सम, इनके लिए आपको कोई भी ग्रामर आप उठा लेंगे चाहे तो उनमें आपको ये बहुत सारी चीज़ें इसमें मिल जाएगी, बहुत सारे शब्द उसमें दिए होंगे, तो आप वहाँ से भी उनको ईजिली याद कर सकते हैं। यहाँ से आपने सिंपली क्या करना है कि पहचान याद रखनी है कि कौन से तत्सम है, कौन से तद्भव और कौन से देशज है। ठीक है दोस्तों, अब जो इसका चौथा रूप है वो है विदेशज, या इन्हें कहते हैं विदेशी शब्द। तो देखिए विदेशी से मतलब सीधा सा है, एक इनका अन्य नाम दिया जाता है आगत। आगत मतलब आए हुए, मतलब जो दूसरी भाषाओं के जो शब्द हैं उनको क्या कहा जाता है, विदेशज शब्द कहा जाता है। और हिंदी ने उनको क्या कर लिया है, अपने अंदर समाहित कर लिया है, आत्मसात कर लिया है, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, विदेशज शब्द। तो इसके अंतर्गत देखिए जैसे चश्मा है, गिरफ्तार है या मजा है, उसके बाद पूर्ण विराम लगाया क्योंकि ये जो तीन शब्द हैं देखिए ये फारसी के हैं। फिर किताब और खिदमत, ये जो शब्द हैं ये अरबी के हैं, और कैंची और बारूद, तो ये जो दो शब्द हैं दोस्तों ये हैं तुर्की भाषा के। तो बहुत बार एग्जाम में कैंची शब्द को पूछा जाता है कि ये किस भाषा का शब्द है, तो हमें इनकी भी जानकारी होनी चाहिए कि ये तुर्की का शब्द है। आगे देखिए जैसे कोर्ट और कॉलेज, तो ये अंग्रेजी के शब्द हैं जो हिंदी ने अपने अंदर समाहित कर लिए हैं। तो ये हो गए कुछ एक विदेशी शब्द। तो उत्पत्ति के आधार पर जो शब्दों के भेद हैं वो चार भेद हैं, ये हमने कर लिए। आइए अब हम देखते हैं रचना या बनावट के आधार पर, मतलब एक शब्द जो है वो कैसे बनता है। ठीक है, जैसे इंसान के भी अलग अलग पार्ट्स होते हैं, हाथ, नाक, कान, बाजू, ठीक वैसे ही शब्द भी देखिए अगर हम उसको खंडित करेंगे तब हम उसको अलग नाम देते हैं। अगर उस इस तरीके से हम देखेंगे कि रचना के आधार पर, मतलब उसकी संरचना कैसे हुई है उसके आधार पर शब्दों के कितने भेद हैं। तो देखिए जो सबसे पहला इसमें प्रकार है वो है रूढ़ शब्द। तो देखिए रूढ़ क्या होते हैं, कहने का मतलब यह है कि ऐसे शब्द जिनके हम खंड ना कर सकें। और कैसे खंड? सार्थक। मतलब हमारे पास एक शब्द है, अगर हम उसको तोड़ना चाहें तो हम उसको नहीं तोड़ पाएंगे, उसके अर्थ जो है नहीं निकलेंगे जब हम उसको खंडित करेंगे। खंडित करने का मतलब होता है उसको अलग करना, ठीक है, सार्थक खंड ना हो। जैसे कल, देखो कल को अगर हम इसको अलग करना चाहें कल को, तो क ल, तो क अपने आप में अंतर क्या कहते हैं, कोई अच्छा सा मीनिंग या मतलब कोई सार्थक मीनिंग नहीं दे रहा है हमें, ठीक है, सार्थक खंड नहीं बन रहा है क से कुछ भी, तो इसलिए इसको क्या कहेंगे हम, ये कैसा शब्द है, रूढ़ शब्द है। देखिए छोटा, छोटा को अलग करेंगे तो छोटा, तो दोनों जो है कोई भी अर्थ प्रदान नहीं कर रहे हैं। वैसे ही घोड़ा, तो अगर घोड़ा को हम अलग करना चाहेंगे तो इसको भी नहीं कर सकते। तो मतलब ऐसे जो शब्द हैं जिनके टुकड़े क्या हो, सार्थक खंड ना हो, उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें रूढ़ शब्द कहा जाता है। तो यह है रचना या बनावट के आधार पर। दूसरा है देखिए इसके अंतर्गत कि यौगिक। देखिए योग का मतलब योग, ठीक है, योग का मतलब होता है जोड़ा, जोड़ना एक तरीके से, सम, है ना। तो ये कह रहा है कि जो यौगिक शब्द होते हैं, दो या दो से अधिक शब्द जब आपस में एक शब्द बनाते हैं मिलकर, तो उसी को क्या कहा जाता है, यौगिक शब्द कहा जाता है। मतलब जो जुड़े हुए हों। जैसे देखिए उदाहरण के लिए यहाँ पर विद्यालय दिया है, तो विद्यालय में दो शब्द जुड़े हैं ना, विद्या जमा आलय, तो दो शब्दों के योग से बना है ये शब्द, ठीक है, तो इसको क्या कहेंगे, यौगिक शब्द। क्लियर है। वैसे ही राजाज्ञा, राजा की आज्ञा, देखिए तीन शब्दों से बना है, ठीक है ना, तो ये क्या हो गया, ये हो गए यौगिक, मतलब जो जुड़े हुए हों। और तीसरा आता है योगरूढ़। तो देखिए योगरूढ़, ये इन दोनों का क्या है, ऊपर वालों का मिश्रण रूप है, मिश्रित रूप है एक तरीके से। ये यौगिक भी है और ये रूढ़ भी हो गए हैं, ठीक है, जुड़े हुए भी हैं और रूढ़ भी हैं। देखिए कैसे, ऐसे यौगिक शब्द जो विशेष अर्थ प्रदान करे। विशेष अर्थ मान लीजिए जैसे हमारे पास शब्द है दशानन, तो दशानन क्या है, पहले तो वो यौगिक है। यौगिक कैसे देखिए, उसमें दश आनन मतलब दस हैं सिर जिसके या शीश जिसके, तो दशानन, ये तो हो गया इसका यौगिक रूप। लेकिन अब हम इसका रूढ़ रूप देखेंगे। रूढ़ का मतलब होता है ये विशेष रूप से किसको बोला जाता है, ये रावण को कहा जाता है दशानन। तो ये रूढ़ किसके लिए हो गया है, रावण के लिए हो गया है, तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, योगरूढ़ शब्द कहा जाता है। देखिए पीतांबर, तो पीला है जिसका अंबर, कितने शब्दों के से मिलकर बना है ना ये शब्द, लेकिन ये रूढ़ किसके लिए हो गया, श्री कृष्ण के लिए, ठीक है ना, तो उनको क्या कहते हैं, पीतांबर कहते हैं। तो ये क्या है, योगरूढ़ है। इंद्रजीत, इंद्र को जीतने वाला, तीन चार शब्दों से मिलकर बना है इंद्रजीत। पहले क्या है, यौगिक है, बाद में मेघनाथ के लिए क्या हो गया है, रूढ़ हो गया है। तो इस प्रकार हम कहेंगे कि ये भी क्या है, योगरूढ़ शब्द है। तो ये हो गया दोस्तों रचना या बनावट के आधार पर। यहां से आपको प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है, उत्पत्ति, स्रोत, विकास या इतिहास के आधार पर शब्दों के कितने भेद हैं, या फिर यूं पूछा जा सकता है कि रचना बनावट के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं, या फिर आपको पूछा जा सकता है कि इनमें से रूढ़ शब्द कौन सा है, यौगिक कौन सा है और योगरूढ़ कौन सा है, तो आपको उसकी पहचान होनी चाहिए। या आपसे यूं पूछा जा सकता है कि कौन सा विदेशज है, कौन सा इसमें तत्सम और तद्भव रूप है। ठीक है दोस्तों, क्लियर है। आइए अब हम देखते हैं प्रयोग के आधार पर शब्दों के भेद। तो अगर हम प्रयोग के आधार पर शब्दों के भेद की बात करें तो इसके आधार पर शब्दों के कितने भेद हैं, दो भेद हैं। पहले आता है इसमें विकारी और दूसरा आता है अविकारी। देखिए विकारी से मतलब सीधा होता है परिवर्तित, है ना। जो शब्द परिवर्तित होते हों उन्हें क्या कहा जाता है, विकारी शब्द। देखिए परिवर्तन अब किन आधारों पर आता है शब्द में, लिंग, वचन और कारक के आधार पर अगर कोई शब्द रूपांतरित होता है तो वो शब्द क्या है, वो विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे लड़का खेल रहा है, देखिए यहां पर हम इस वाक्य को अगर हम चेंज करना चाहें लिंग के आधार पर तो क्या होगा, लड़की खेल रही है। तो देखिए यहां पर लड़की क्या है, लड़की लड़के से बना है ना, तो ये इसका क्या है, स्त्रीलिंग है। तो ये लिंग के आधार पर लड़का शब्द क्या हो गया, बदल गया ना, तो यही शब्द क्या है, विकारी है। लेकिन आगे देखिए खेल का खेल ही रह रहा है, तो ये क्या है, ये अविकारी है। तो सिंपल सा है, जो विकारी और अविकारी हैं कि मतलब जिनमें लिंग, वचन और कारक के आधार पर क्या हो, परिवर्तन हो, वे विकारी हैं, और जिनमें परिवर्तन ना हो वो क्या है, अविकारी हैं। तो क्लियर है दोस्तों। तो ये हो गया प्रयोग के आधार पर शब्दों के भेद, दो ही हैं इसके, विकारी और अविकारी। अब हम देखेंगे अर्थ के आधार पर शब्दों के भेद, मतलब कि अर्थ के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं। देखिए सबसे पहला आता है इसमें एकार्थी। एकार्थी से हम सीधा सा मतलब समझते हैं कि जिसका एक ही अर्थ हो। तो एक ही अर्थ मतलब जैसे इसमें बोलते हैं कि सारे के सारे जो व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं उसके जो शब्द हैं वो आते हैं एकार्थी शब्द में। ठीक है, एकार्थी मतलब जिसका एक ही अर्थ निकले। जैसे किसी का नाम है, जैसे रेखा है, राहुल है, तो ये क्या है, एक ही व्यक्ति के नाम है ना, तो इसको क्या कहेंगे, एकार्थी शब्द। जैसे स्थान का नाम है, व्यक्तिवाचक है ना, तो उसको क्या कहा जाता है, एकार्थी, जो एक ही अर्थ प्रदान करे, उसके कोई अलग अर्थ नहीं होते हैं। ठीक है, क्लियर है। दूसरा आता है अनेकार्थी, मतलब ऐसे शब्द जिनके एक से अधिक अर्थ निकले, जैसे हार। देखिए एक हार गले का होता है, दूसरा हार जो है पराजय के लिए बोला जाता है, और तीसरा जो है वो माला के लिए है। ठीक है, अलग अलग है ना इसके अर्थ। ठीक वैसे ही कर, कर का मतलब क्या होता है, एक हाथ हो गया, दूसरा टैक्स हो गया, तीसरा मतलब करना, आप ये काम, आपके द्वारा ये काम किया गया, मतलब एक तरीके से आप ऐसे तू ये काम कर, जैसे हम बोलते हैं, है ना, कर। ठीक है, क्लियर है। तो ये क्या है, अनेकार्थी शब्द हैं कि अलग अलग अर्थ जहां पर जो शब्द बताता है तो उसे क्या कहा जाता है, एकार्थी शब्द कहते हैं। अब आता है समानार्थी, ये तो आप सब जानते हैं, जिन्हें पर्यायवाची भी कहते हैं। फिर आता है विपरीतार्थक। विपरीतार्थक मतलब विलोम या उल्टे, जैसे दिन का क्या हो गया, रात हो गया। तो ये थे अर्थ के आधार पर शब्दों के अलग अलग भेद। तो दोस्तों आज की वीडियो में फिलहाल हम इतना ही देखेंगे। अपनी आगे आने वाली वीडियो में हम देखेंगे हिंदी के भाषिक स्वरूप के अंतर्गत आने वाली कुछ एक चीजें, जिसमें समास और वाक्य रचना, और उसके बाद हम पढ़ेंगे अपने हिंदी साहित्य का इतिहास आदिकाल। तो आप यूं ही बने रहिए Hindi Sahitya warta में सुभाष ठाकुर के साथ। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।